तो आज इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं Reasons of Outstanding Demands under TDS कि क्या क्या Regions हो सकता है जिसके वज़े से TDS में Outstanding Demand आता है तो चलिए हम लोग सुरू करते हैं Outstanding Demand क्यों आता है तो देखिए यहाँ पे जो Regions हो सकता है आपके सामने वो Multiple Regions हो सकते हैं उसमें से सबसे पहला रीजन है SORT DEDUCTION का आपके सामने जो Outstanding Demand आएगा उसमें रीजन रहेगा SORT DEDUCTION अब यह SORT DEDUCTION किन-किन वजहों से आएगा यह चीज हम लोग समझते हैं तो उसके अंदर सबसे फर्स्ट जो है वो Due to Invalid Pan Entered इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप जब आप Return फाइल कर रहे हैं आइदर वो 24 की हो, 26 की हो, 27 की हो, 27 की हो अगर आप Invalid Pan Enter कर दिये Invalid Pan कहने का क्या मतलब है कि वो Pan Valid and Operative नहीं है आप उसको Check कहां से कर सकते हैं तो आप उसको आप Traces के Portal से जाके Pan Verify कर सकते हैं तो वहां से आप Check कर सकते हैं अगर आप Invalid Pan या फिर Inoperative Pan आप Enter कर दिये और Return File कर दिये तो उस Case में क्या होगा? उस Case में Sort Deduction का Demand आ जाएगा कैसे आएगा यह समझते हम लोग Let's Suppose हम लोग किसी सक्स का किसी Person का Commission पर TDS Deduct किये 5% के Rate से अब उसका जो हम लोग Pan डालें Pan Enter किये वह Pan गलत था Invalid था, Inoperative था अब उस Case में क्या होगा? उस Case में Department को लगेगा कि नहीं यह Pan है ही नहीं तो जब Pan नहीं रहता है तो उस Case में TDS में क्या Provision है? कि जो TDS का जो Rate है वो 20% हो जाएगा तो उस Case में क्या करेगा? आपका जो Short Deduction का Demand आएगा वो इस तरीके से आएगा कि अब उस समय मान लेगा कि आपको 20% deduct करना था आप सिर्फ 5% deduct की हैं तो जो 5% आप 15% Rest हो गया अब 15% का Short Deduction का आपका Demand आ जाएगा तो इस तरीके से Next है Due to Wrong Rate Choosen अब जैसे क्या होता है? कि जब आप TDS पढ़िएगा तो हर एक Section में हर एक Section में कुछ-कुछ Sections में ऐसा होता है कि आपको Individual के Case में 1% TDS deduct करना होता है Other than Individual के Case में 2% TDS deduct करना होता है यह 194C में है तो इसी तरह से कुछ-कुछ और Sections में है जिसमें 2 rates होते Section 1 है लेकिन उसमें rates क्या है? अलग-अलग है Individual के लिए अलग rate है और Other than Individual के लिए अलग rate है तो अब आप क्या किये है? कि PAN है आपका मान लिजे Other than Individual का वो कैसे पता चलेगा तो PAN का जो 4th letter होता है उससे पता चलता है अगर Individual है तो P रहेगा अगर Other than Individual है तो P नहीं रहेगा अब मान लिजेए वहाँ पे C था Company था अब Company के case में उस section में 2% के rate से TDS deduct करना था आप TDS deduct कर लिए 1% के case में तो उस case में भी क्या आ जाएगा आपका Outstanding यह demand आ जाएगा in case of short deduction next क्या है wrong section opted अब simple सा बात है अब हमको क्या करना था हमको करना था 194H में जाके Commission पे TDS deduct करना था हम कर लिए 192 194C में जाके अब इस case में क्या हो जाएगा अब यहां पे जैसे अगर हम एक case लेते हैं जैसे मान लिजेए कि आपको 5% TDS deduct करना था किसमें आपको deduct करना था 194H में आप कर लिए 194C में अब क्या है और वहां पे जब आप return भी file कर रहे हैं तो उस case में 194H choose कियें तो भाईया आप section तो 194H choose कियें लेकिन TDS तो आप 2% TDS deduct कियें आप वहां पे rate भी बता दिए तो उस case में भी आपको क्या आ जाएगा short reduction का demand आ जाएगा तो यह पहला region हो सकता है next region हो सकता है जो next जो demand आता है वह interest का demand होता है तो interest में भी multiple points हैं किस-किस case में क्या-क्या interest मतलब किस तरह का interest का demand आ सकता है तो सबसे पहला interest on late payment of TDS है ना interest on late payment of TDS interest on late payment of TDS का मतलब क्या होता है हम लोग को अच्छे तरीके से पता है कि जो TDS का payment का जो due date होता है वो किसी भी माईना जैसे मानल जी April है तो April का जो due date होगा वो 7th of May होगा तो 7th of May तक अगर हम लोग TDS deposit नहीं करवाते हैं TDS payment नहीं करते हैं government को तो अगर साथ तारीक के बाद करते है 7th of next month के बाद करते हैं तो उस case में हम लोग को interest देना पड़ जाता है तो जो interest का rate होता है 1.5% per month होता है तो इस case में अगर आप late payment किये हैं और उसके साथ interest deposit नहीं किये हैं तो case में आपको interest का demand आ जाएगा next जो interest है वो है late deduction का अब जैसे जब हम लोग return file करते हैं तो वहाँ पे दो date पूछता है कि date of payment or credit और date of आपका deduction यह दो date वहाँ पे पूछता है तो आपको return file करते समय यह दो date पे आपको ध्यान रखना है यह दोनो should be the same होना चाहिए कि देखिए TDS हम लोगो कब deduction करना होता है payment or credit which ever is earlier तो माल लिजे payment or credit which ever is earlier एक specific माल लिजे 5th of date मतलब 5 तारीक को है लेकिन हम deduct कर दिए जैसे 5 April को है लेकिन हम deduct कर दिए date of deduction है 5 मही तो यहाँ पे क्या है यहाँ पे late हो गया कितना 2 महीने का late हो गया April में काटना था तो April में भी नहीं काटे तो एक महीना उसको count करेगा May में काटे एक महीना उसको count करेगा तो यह जो late deduction है इसलिए जब भी आप return file करें ध्यान दे कि जो date of payment or credit or date of deduction का date most probably आपको same होना चाहिए तब जाके आपका यह demand नहीं आएगा ठीक है और यह इस case में demand आ सकता है interest on late payment of outstanding demand अब देखिए मालीजे किसी case में क्या होता है आपका outstanding demand आ गया या आइधर वह short deduction हो interest हो late fees अब आप क्या कर रहे है उस demand का आप नहीं correct कर रहे हैं और नहीं payment कर रहे हैं तो जब आप late से payment करिएगा तो उस case में जो demand amount है ना जो outstanding demand है उस पे भी interest लगाएगा तो उस case में भी वह चीज आ सकता है next है interest on short deduction पे भी आपको क्या है demand आ सकता है next reason हम लोग देखते हैं वह late fees का ठीक है late fees क्या होता है तो जो हम लोग जानते हैं कि जो tds का return होता है वो quarterly file होता है quarterly कहने का क्या मतलब है कि आपका जैसे अप्रील मई जून एक quarter खतम होगा तो एक quarter खतम होने के जस्ट एक महिना तक time मिलता है कि भहिया अप्रील मई जून 31st of July तक आप quarter one का आप return file कर दीजे लेकिन क्या होता है बहुत लोग 테orkstart नहीं करते हैं जब return desires करते हैं उस समय wanna क्या होता है कि अगर थैफ़ अगस्त को कि Tag आप उसका payment rate three बिमांड जमा कर समय अगर आप उस case में भी demand आपका आ सकता है, तो यह सारा demand आपको कहां पे दिखेगा, यह आपको traces portal पे दिखेगा, अब इस सारे, इन सभी का solution क्या है, तो देखिए, कुछ-कुछ case है जिसमें आपको return revise करना पड़ेगा, return revise करना पड़ेगा, जैसे, अगर आप invalid pen डाल दिए हैं, तो अब आपको valid pen डालना पड़ेगा, तो यह automatic होगा, कि आपका जैसे आप return revise करेंगे, और उस case में आप सही pen number डालिएगा, तो वो जो demand होगा, वो आपका automatic हट जाएगा, तो इस case में आपको क्या करना पड़ेगा, इस case में आपको जाकर return revise करना पड़ेगा, wrong rate चूज कर लिए हैं ठीक है, तो उस case में भी आपको return revise करना है, wrong section opt हो गया है, तो उस case में भी आपको return revise करना पड़ेगा, तो आखिर हमको पता कैसे चलेगा, क्योंकि demand तो सिर्फ पता चलेगा, short reduction में यह है, इतना demand है, तो वो तो हम traces से जाके justification report डाउनलोड करेंगे, वहां से हमको issue पता चल ज revise करने के लिए, वहीं से console file download करेंगे, फिर से return revise कर देंगे, ठीक है, next यह सब जो अगर interest है, जब आप जान रहें कि हाँ interest सही है, तो simple सा आपको क्या करना है, जो outstanding demand है, उसको interest का head में जाके आप उसको payment कर दीजिए, income tax portal से, और next आपको क्या करिया, वो एक दिन लगता है, आ आपको return revise करना पड़ेगा, तो इस तरीके से जाके, अगर late fees है, तो late fees का चलान जमा करीं, और traces के portal से ही उसको क्या करीं, आप adjust कर सकते हैं, तो these are the things which you have to keep in your mind, तो thank you so much.